Hello friends, welcome back to career platform. UPPSC यानी कि उत्तर प्रदेश पब्लिक सर्विस कमीशन ने यहाँ पे 2023 की samiksha adhikari, जिसको कि आरओ एंड एआरओ की पोस्ट वाली वैकेंसीज की यहाँ पे डेट निर्धारित कर दी है। देखिए डिटेल्स तो आपको हम बताएंगे 2023 की वैकेंसी, लेकिन उसके साथ ही साथ samiksha adhikari होता क्या है, इसका काम क्या होता है, पोस्टिंग होती कहाँ पे, परीक्षा पैटर्न क्या है, इसका एज क्या होती है, सैलरी क्या होती है और योग्यता क्या चाहिए इसके लिए, ये सारी चीज़ें बताने वाले हैं। तो यहाँ पे हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए सबसे पहले samiksha adhikari पोस्ट की हम यहाँ पे एक्चुअल में बात कर लेते हैं, एक्चुअल में होता क्या है यहाँ पे, ठीक है। देखिए samiksha adhikari रिव्यू ऑफिसर, जिसको कि आरओ कहा जाता है, और में आवेदन करने वाले अभ्यर्थियों को यूपीपीएससी की परीक्षा में सफलता प्राप्त करनी होगी, क्योंकि रिव्यू ऑफिसर की परीक्षा के माध्यम से ही आप यह पद प्राप्त कर सकते हैं। तो आपको यहाँ पे परीक्षा देनी पड़ेगी। samiksha adhikari पद के लिए उत्तर प्रदेश के सरकारी संस्थाओं और सचिवालय में नियुक्ति की जाती है। उत्तर प्रदेश के जो सरकारी संस्था है और सचिवालय है उसमें नियुक्ति की जाती है, ठीक है। देखिए samiksha adhikari बनने के लिए सबसे पहले उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग, जिसको कि यूपीपीएससी द्वारा आयोजित उत्तर प्रदेश samiksha adhikari, जिसको कि आरओ कहा जाता है, एआरओ मीन्स की असिस्टेंट, यहाँ पे आपके जो असिस्टेंट होते हैं मीन्स सहायक samiksha adhikari होते हैं, उनको कहा जाता है एआरओ, ठीक है। रिव्यू ऑफिसर इंग्लिश में कहा जाता है। परीक्षा पास करनी होती है, दोनों परीक्षाएं आपको पास करनी होगी जिसमें आपको जाना हो। जो अभ्यर्थी इस परीक्षा में सफल हो जाते हैं उन्हें सामान्यतः सचिवालय भवन लखनऊ और उत्तर प्रदेश के लोक सेवा आयोग भवन इलाहाबाद में चयन कर लिया जाता है। अब आप समझ गए होंगे आपको कहाँ पे चयनित किया जाएगा। एक ऑफिशियल वर्क यहाँ पे होता है, तो यहाँ पे ज़्यादा दौड़ने भागने वाली बात नहीं है। काफ़ी अच्छी पोस्ट होती है, सैलरी भी काफ़ी अच्छी होती है, तो आगे आपको बताने वाले हैं। तो I hope आप समझ गए होंगे काम कहाँ करना है आपको और काम क्या करना होता है, कहाँ पे पोस्टिंग होगी आपकी, ठीक है। बात कर लेते हैं शैक्षणिक योग्यता मीन्स की क्वालिफिकेशन और आयु, फिर सिलेक्शन प्रोसेस क्या होता है। देखिए आयु अगर हम क्वालिफिकेशन की बात कर लें तो आप किसी भी मान्यता प्राप्त से यहाँ पर देखिएगा, इस पद के लिए आवेदन करने वाले अभ्यर्थियों को किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से स्नातक होना चाहिए। स्नातक में आपका बीए हो सकता है, आपका बीएससी हो सकता है, आपका बीकॉम हो सकता है, ठीक है। ये जो स्नातक वाले भर सकते हैं, इसके बिना वे पद से आवेदन नहीं कर सकते। तो मिनिमम एलिजिबिलिटी इतना होना चाहिए। परसेंटेज की कोई दिक्कत नहीं है कि मिनिमम 60 चाहिए, 50 चाहिए, ऐसा कुछ नहीं है। आप लोग ग्रेजुएशन वाले भर सकते हो। देखिए आयु अगर age limit की बात कर ले यहाँ पे तो 21 साल मिनिमम होना चाहिए, 40 साल मैक्सिमम होना चाहिए। कुछ एज रिलैक्सेशन मिल जाते हैं, जैसे कि एनसीएल वाले हो गए, ओबीसी एसटी वालों को 5 साल का छूट मिल जाता है अगर सर्टिफिकेट लगाते हैं तो, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, चयन प्रक्रिया प्रोसेस, यहाँ पे प्रोसेस की बात कर लेते हैं। देखिए इंटरव्यू की बात हुई थी तो इसमें इंटरव्यू नहीं होता है, ठीक है। इंटरव्यू नहीं होगा, आपका होगा प्री हो जाएगा, मेंस हो जाएगा, ठीक है। लिखित परीक्षा होती है जिसमें कि आपकी प्री एंड मेंस होती है और दो परीक्षाएं होती हैं, ठीक है। एक आपकी प्रारंभिक परीक्षा और मुख्य परीक्षा आपको देनी होती है, जिसमें से प्रारंभिक परीक्षा के अंतर्गत दो पेपर देने रहते हैं। क्या चीज़ें हैं आगे बताने वाले हैं आपको। देखिए प्रारंभिक परीक्षा पैटर्न की अगर हम बात कर ले तो यहाँ पे टोटल आपको 150 प्रश्नों बहुविकल्पीय प्रश्न देखने को मिलते हैं जो कि सामान्य अध्ययन से रिलेटेड होते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे 60 प्रश्न देखने को मिलते हैं जो कि सामान्य hindi से रिलेटेड होते हैं, है ना। तो कुल मिला के 200 प्रश्न आपके बन जाते हैं, जिसमें से आपको 60% लाना ज़रूरी है। मतलब कि अगर आप इसका 60% अगर आप 200 का निकालते हो तो कितना बनता है, 120।
नंबर बन जाता है, इतना लाना आपको ज़रूरी हो जाता है, पासिंग मार्क्स जिसको कहा जाता है, ठीक है। तो पासिंग मार्क्स की बात मैंने 120 नंबर मिनिमम लाना होगा, ठीक है। देखिए वे, वेतन की बात कर लें, तिरानवे से चौंतीस सौ चौंतीस आठ सौ रुपये ये आपका सैलरी नहीं है, ये इसको कहते हैं बेसिक पे, ठीक है, इसको बेसिक पे कहा जाता है। जो सैलरी एक्चुअल में आपकी है वो यहाँ पे देखिए चौवालीस हज़ार नौ सौ से आपकी सैलरी स्टार्टिंग होगी और एक लाख बयालीस हज़ार तक लेवल सेवन के हिसाब से, लेवल एट के हिसाब से सैंतालीस हज़ार छः सौ से लेके एक लाख इक्यावन हज़ार तक आपकी जो है सैलरी यहाँ पे जाती है, ठीक है। देखिए पूरा ब्यौरा है यहाँ पे पे लेवल का। पे लेवल आठ के हिसाब से अगर देखा जाए यहाँ पे तो पे बैंड आपका जो नॉर्मली है वो तिरानवे से लेके चौंतीस आठ सौ तक रहेगा। पे स्केल आपकी चौवालीस नौ सौ से लेके एक लाख बयालीस हज़ार, ग्रेड पे बयालीस सौ, बेसिक सैलरी यहाँ पे चौवालीस नौ सौ और मैक्सिमम सैलरी एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ तक जाती है, ठीक है। देखिए आगे चलते हैं, यहाँ पे कुछ अलाउंसेस देखने को मिलता है, जैसे कि महंगाई भत्ता यहाँ पे डीए जिसको कहा जाता है। तो दो हज़ार तेईस का क्या अपडेट है, ये जब वैकेंसी आपकी आने वाली है जो कि सितंबर में आई है, उसकी डिटेल अभी आपको मैं दिखाऊंगा नोटिस। और H A means house rent allowance भी देखने को मिलता है। देखिए पी एफ आपका करता है पैंतीस चालीस और नेशनल पेंशन स्कीम यहाँ पे मिलती है आपको। एन पी एस कहने का मतलब ये है ओ पी एस आपकी खत्म हो चुकी है और नेशनल पेंशन स्कीम आपको मिलेगी। दो हज़ार चार में ओ पी एस खत्म हो गई थी। यहाँ पे दस परसेंट आपकी सैलरी का हर महीना आपको कंट्रीब्यूट करना पड़ता है, ठीक है, एन पी एस में। अब इनकम टैक्स क्या है वो चीज़ आपके गवर्नमेंट रूल के हिसाब से बाद में देख लिया जाएगा, लेकिन आगे चलिए यहाँ पे बात कर लेते हैं एग्जामिनेशन पैटर्न की, फिर बताते हैं कि जो दो हज़ार तेईस की वैकेंसीज है वो कब आने वाली है, है ना, उसकी डेट्स यहाँ पे आ चुकी है, कहने का मतलब नोटिस भी आ चुकी है। देखिए यहाँ पे प्री और मेंस दो चीज़ें मैंने आपको बताया, तो जो प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशन होता है उसमें आपकी जनरल hindi और जनरल स्टडीज़ आती हैं। hindi में साठ प्रश्न है, जनरल स्टडीज़ में एक सौ चालीस प्रश्न है और ये साठ नंबर के होते हैं, एक सौ चालीस नंबर मतलब एक क्वेश्चन एक मार्क्स का होता है। तो जनरल hindi के लिए एक घंटा मिलेगा और जनरल स्टडी के लिए आपको दो घंटा यहाँ पे मिलने वाला है, ठीक है। तो ऐसा, और जनरल स्टडी के लिए भरपूर मात्रा में समय मिल सकता है, एक सौ बीस मिनट मिलेगा एक सौ चालीस प्रश्न के लिए, ठीक है। और टोटल दो सौ हो गया और दो सौ यहाँ पे मार्क्स हो गया, दो सौ क्वेश्चन हो गया, तीन घंटा आपको समय मिल गया, ठीक है। दो सौ क्वेश्चन के लिए तीन घंटा समय आपको मिलेगा, एक सौ अस्सी मिनट में दो सौ प्रश्न आपको करना रहेगा। बात करते हैं मेन्स एग्जाम की। देखिए मेंस एग्जाम में क्या है कि सबसे पहले आपको hindi एसे देखने को मिलेगा, ये लिखित रहेगा, ठीक है। तो नंबर ऑफ क्वेश्चंस तीन रहेंगे, सब्जेक्टिव होगा और मार्क्स एक सौ बीस मार्क्स का रहेगा, तीन घंटा यहाँ पे मिलेगा आपको, ठीक है। जनरल hindi एंड ड्राफ्टिंग की बात करें यहाँ पे तो पांच क्वेश्चंस रहेंगे और ये एक कन्वेंशनल टाइप होगा, यहाँ पे सौ क्वेश्चंस आपके रहेंगे और एक तरीके से कहें सौ मार्क्स के रहेंगे एक्चुअल में, दो घंटा तीस मिनट यहाँ पे ढाई घंटा देखने को मिल जाएगा, ठीक है। और इसमें आपके दो पार्ट हैं, जनरल hindi एंड ड्राफ्टिंग में, और पार्ट वन में आपको जो है कन्वेंशनल टाइप था, दूसरे में general vocabulary and objective type देखने को मिलेगी। सिक्सटी मार्क्स का ये रहेगा और पाँच क्वेश्चन यहाँ पे रहेंगे और थर्टी मिनट्स का ये देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तीसरे पार्ट में आएंगे तो यहाँ पे जनरल स्टडीज़ आपका एक सौ बीस फिर क्वेश्चन देखने को मिलेगा और एक सौ बीस नंबर का देखने को मिलेगा, ऑब्जेक्टिव टाइप दो घंटा का ये पेपर हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपके प्री हो गए और आपके मेंस के एग्जामिनेशंस हो गए। तो इसकी जो है आप स्क्रीनशॉट यहाँ पे ले लीजिए, आप स्क्रीनशॉट यहाँ पे ले लीजिए, आपको तैयारी करने में आसानी होगी, ठीक है। अब चलिए आगे चलते हैं, यहाँ पे हम दो हज़ार तेईस की वैकेंसीज बता देते हैं।
क्या क्या था मैंने आपको सारी डिटेल यहाँ पे बता दी, कौन कौन भर सकता है, कितनी सैलरी होगी, सब कुछ बता दिया। अब जो 2023 की वैकेंसी है ये भी आप लोग ध्यान से सुनिएगा। देखिए 18 अगस्त 2023 को ये नोटिफिकेशन आया हुआ था, विज्ञप्ति आई है कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा जारी किए जाने वाले आगामी विज्ञापनों हेतु पदों का विवरण निम्नलिखित यहाँ पे किया जा रहा है। देखिए अगर जो अब निजी सचिव परीक्षा है यहाँ पे, यह 300 पदों की यहाँ पे अनुमानित संख्या की जा रही है, 300 पदों पे ये चीज़ होगा, ठीक है। दूसरी चीज़ samiksha adhikari और जो सहायक samiksha adhikari की बात करें तो यहाँ पे आदि जो सामान्य चयन है यहाँ पे जो परीक्षा है इसमें एक सौ इक्यासी पद होंगे और अपर निजी सचिव परीक्षा के यहाँ पे 300 पद देखने को आपको मिल जाएंगे। नोटिफिकेशन आपको माह सितंबर से फॉर्म भरना शुरू हो जाएंगे, दूसरे सप्ताह से, मीन्स ऐसा कह सकते हैं कि हम लोग 7 के बाद से मीन्स 8 तारीख से आपको फॉर्म भरे भरना स्टार्ट हो सकते हैं, 8 से 10 तारीख से स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है। अक्टूबर माह तक यहाँ पे अगर हम बात करें संभावित जो तिथि है प्र-, प्रथम सप्ताह तक ये आपके जो है फॉर्म भरे जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे दो चीज़ें देखने को मिली, samiksha adhikari के जो फॉर्म है यहाँ पे अक्टूबर माह में भरे जाएंगे, अपर निजी सचिव परीक्षा जो हो गई यहाँ पे माह सितंबर तीन सौ मतलब तीन सौ वैकेंसीज पे सितंबर माह से भरे जाएंगे, ठीक है। तो दोनों पोस्ट की डिटेल्स मैंने आपको यहाँ पे बता दिया है, ठीक है। I hope आपको यहाँ पे चीज़ें समझ में आ गई होंगी। तो आप अब अपनी तैयारी आप अच्छे से करते रहिए, जो डिटेल्स हैं, फिर भी कोई क्वेरीज या कमेंट्स अगर आपके मन में है, सवाल है तो आप लोग कमेंट करिएगा तुरंत। I hope मैंने यहाँ पे समझाने का प्रयास किया है, थोड़ा सा ऊपर नीचे हो गया लेकिन मैंने समझाने का प्रयास किया आपको। प्रारंभिक आपकी जो भी था प्री सैलरी और क्वालिफिकेशंस, एज, सब कुछ मैंने यहाँ पे किया। 2023 की वैकेंसीज भी मैंने कर दिया है, एज रिलैक्सेशंस आपको मिल जाएंगी, सैलरी भी मैंने बता दिया है। फिलहाल मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ऐसे ही वीडियोस के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे आपको कोई भी नई वीडियो है उसका नोटिफिकेशन मिल जाए, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। All the best, thanks for watching, have a nice day.